नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं CAA को लेकर फिर से विरोध स्टार्ट हो गया है। अब जो विरोध स्टार्ट हुआ है Supreme Court के अंदर इसको चैलेंज भी किया गया है। अब Supreme Court में जो चैलेंज किया गया है उसमें एक कुछ तर्क दिए जा रहे हैं, उस तर्क के आधार पर ये बात सामने आ रही है क्या क्या CAA जो है उसको रद्द किया जा सकता है। जो तर्क दिए गए हैं अगर वो सही साबित होते हैं, कह रहे हैं कि CAA जो है वो हमारे फंडामेंटल राइट्स के खिलाफ है। मुस्लिम जो कम्युनिटी है उन्होंने ये तर्क दिया है कि अभी हम जानेंगे वो किस आधार पे उन्होंने दिया है, लेकिन वो कह रहे हैं ये हमारे फंडामेंटल राइट्स के खिलाफ है। अगर फंडामेंटल राइट्स के खिलाफ कोई भी चीज़ आती है तो डेफिनेटली Supreme Court उसको स्टक डाउन कर सकती है और CAA शायद आने वाले टाइम में अगर वो चीज़ें साबित होती हैं तो इसको स्टक डाउन कर सकती है। मैं कह नहीं रहा हूँ कि कर देगी, लेकिन इसके ऊपर अभी बहस होगी, बहुत सारी चीज़ें इसके ऊपर चलेंगी, हियरिंग्स चलेंगी। फिलहाल आज की वीडियो में हम उन तर्क को देखेंगे कि क्या इसको स्टक डाउन किया जा सकता है या नहीं। नहीं का फैसला तो फिलहाल Supreme Court ही करेगी। आगे लीगल चैलेंजेस क्या हो सकते हैं CAA को लेकर, ये हम आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। हाल ही के अंदर सुप्रीम, Supreme Court नहीं, सेंट्रल गवर्नमेंट ने 11 मार्च को रूल्स जो है वो CAA को लेकर बता दिए हैं कि क्या-क्या रूल्स होने वाले हैं। अगर जो 6 कम्युनिटीज हमारे सामने बताई गई, हिंदू हो गए, सिख हो गए, क्रिश्चियन हो गए, हमारे सामने बुद्धिस्ट हो गए, जैन हो गए, पारसी हो गए, ये जो 6 कम्युनिटीज़ हैं, ये 6 कम्युनिटीज़ जो हैं अगर इनको Citizenship चाहिए तो Citizenship के मतलब कि भारत की नागरिकता चाहिए तो वो कैसे अपनी नागरिकता, भारत की नागरिकता ले सकते हैं, इसके लिए रूल जो है वो बता दिए गए हैं। इस वीडियो में हम इन रूल्स को नहीं डिस्कस करने वाले हैं, रूल्स के लिए एक अलग वीडियो में लेकर आऊँगा, आपको वहाँ पर वो प्रॉपर सही तरीके से उन चीज़ों को समझाऊँगा कि कैसे अगर किसी को नागरिकता चाहिए तो वो रूल क्या-क्या हो सकते हैं, क्या-क्या डॉक्यूमेंटेशन हो सकता है, क्या प्रोसीजर हो सकता है, तो उन चीज़ों को हम अलग से अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर हम उन तर्क को जो दिए गए हैं कि भाई जो पिटीशन डाली गई हैं, कितनी सारी पिटीशन आई हैं, उन सब चीज़ों को देखेंगे, वो तर्क क्या है, Supreme Court क्या फैसला, जो Supreme Court का जो फैसला, या फिर कहें कि Supreme Court के अंदर ये जो CAA इतने टाइम से पेंडिंग पड़ा है, ये इसके ऊपर सुनवाई क्यों नहीं हो रही, और गवर्नमेंट अभी हाल ही के अंदर एकदम से CAA के लिए रूल क्यों लेकर आई, क्योंकि ये जो है लगभग साढ़े चार साल की बात हो गई है कि जब इम्प्लीमेंट किया गया था, मतलब कि CAA को लेकर लाए गए थे, CAA को लागू किया गया था, मतलब लागू नहीं किया गया था, नोटिफिकेशन आया था कि CAA जो है वो आने वाला देश में, लेकिन इसको लागू करने के लिए उस वक्त रूल नहीं थे, तो इसको सरकार ने लागू नहीं किया था। तो अभी एकदम से, क्योंकि आने वाले टाइम में चुनाव है, अभी हाल ही के अंदर लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं और लोकसभा के चुनाव से जस्ट पहले CAA को लेकर रूल जो है वो सरकार के द्वारा ला बता दिए जाते हैं। तो इन सब चीज़ों को हम बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए, संसद के द्वारा जो है वो Parliament के द्वारा चार साल से भी ज़्यादा का टाइम हो गया। The Citizenship Amendment Act लेकर आए थे 2019 के अंदर। Ministry of Home Affairs ने मंडे यानी कि 11 मार्च 2024 को रूल्स को बता दिया है कि इसके अंदर क्या-क्या रूल्स जो हैं वो होने वाले हैं। आपको पता है कि जब Citizenship Amendment Act आया था उस वक्त किस तरीके से भारत के अंदर जो है प्रोटेस्ट हमें देखने को मिले थे, लेकिन उस वक्त 2019-20 की बात है जब कोविड नाइन्टीन आ गया था, कोविड नाइन्टीन के चलते ये प्रोटेस्ट है वो कम हो गए थे या फिर कहें कि एक टाइम में बिल्कुल ही खत्म हो गए थे, तो वहां पर कोई भी प्रोटेस्ट नहीं हो रहा था। अब प्रोटेस्ट अब एकदम से क्यों हुआ, एंटी CAA प्रोटेस्ट क्यों होने लगे? क्योंकि सरकार एकदम से रूल लेकर आ गई है CAA को। अब फिलहाल तो रूल हम इस वीडियो में नहीं डिस्कस करने वाले हैं, थोड़ा सा जो पैंतरा है, लीगल जो पैंतरा है, हम उसको डिस्कस करेंगे। देखिए, सत्तर स्टूडेंट जो है वो डिटेन किए गए हैं डीयू के, क्योंकि वो एंटी CAA प्रोटेस्ट में थे। अभी ये जो है वो कह रहे हैं, देखिए यहाँ पर जो कम्युनिटीज़ हैं या फिर जो पार्टीज़ हैं, एक आयशा है ऑल India स्टूडेंट एसोसिएशन जो एंटी CAA प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनका कहना है कि BJP जो है वो 2024 का जो इलेक्शन है उससे पहले ये लाकर कहीं ना कहीं BJP और आरएसएस की वो साजिश है, वो कहीं ना कहीं मुस्लिम को यहाँ पर हटाने की कोशिश कर रहे हैं, ये बात बोली गई। फिलहाल इनको डिटेन किया गया, बाद में कुछ मिनटों के बाद वह इनको छोड़ दी छोड़ भी दिया गया। इसके बाद कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें हम आपको बता देते हैं। विजय थलापति, Thalapathy Vijay जो तमिलनाडु के एक मतलब कि साउथ के जो सुपरस्टार एक्टर हैं, उनकी फिलहाल उन्होंने अपनी एक खुद की पॉलिटिकल पार्टी भी बना ली है। इन्होंने कहा है कि हमें CAA पसंद नहीं है भैया, CAA जो है कृपया करके सरकार जो है यानी सेंट्रल गवर्नमेंट को कह रहे हैं कि वो तमिलनाडु के अंदर इसको लागू ना करें। वहीं कंगना रनौत ने कहा है कि first understand what it stands for, कि भाई कंगना रनौत कह रही हैं कि पहले इसको समझ, समझ तो लो ये किसके लिए है। ये तो होगी आपके सामने चटपटी न्यूज़, क्योंकि भाई थोड़ा चटपटा भी होना चाहिए ना, कौन क्या कह रहा है। क्लियर। अब आ जाते हैं हम नागरिकता कानून। दिसंबर 2019 में संसद ने नागरिकता अधिनियम 1955 में एक संशोधन पारित किया, जिसमें क्या कहा गया, 31 दिसंबर, ये डेट है, 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत में प्रवेश करने वाले हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी या ईसाई समुदाय के जो माइग्रेंट्स हैं उनको नागरिकता देने का प्रावधान शामिल है, जो पाकिस्तान, अफगानिस्तान या बांग्लादेश से आए हैं। फिर से समझ लीजिए, यहाँ पर 1955 का अधिनियम है हमारे पास, Citizenship Amendment, Citizenship Act है 1955, उसके अंदर संशोधन किया गया है। उसके अंदर संशोधन क्या किया गया कि यहाँ पर सिक्स कम्युनिटीज बताई गई, हिंदू, सिख, बुद्धिस्ट, जैन, पारसी, क्रिश्चियन। कहाँ से एंटर होंगी ये? ये एंटर होंगी पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से। अगर यहाँ से आई हैं तो किस तारीख से पहले, 31 दिसंबर 2014 से पहले अगर वो भारत में आए हैं तो क्या होगा उनके लिए, वो आप CAA के अंडर नागरिकता ले सकते हैं। तो वो रूल्स जो है वो कैसे ले सकते हैं वो भी सरकार ने अभी बताए हैं। 11 मार्च 2024 को अपने यहाँ पर वेब ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर उन्होंने ये सारी चीजें बता दी हैं।
संक्षेप में संशोधन ने तीन पड़ोसी मुस्लिम बहुसंख्यकों को, जो एक बार तो आपको एक बार जरा मैप में समझ लीजिए। देखिए ये हो गया पाकिस्तान, ये हो गया अफगानिस्तान जो भारत से टच करता हुआ है, ठीक है, ये हो गया बांग्लादेश। अभी आप बोलेंगे सर बाकी अफगानिस्तान जो है वो भारत से कहाँ टच करता है? अरे ये पीओके जो है वो भारत का ही तो हिस्सा है, तो भारत के हिस्से से आप देखेंगे तो यहाँ पर अफगानिस्तान टच ही कर रहा है भारत से। ये पाकिस्तान हो गया, ये बांग्लादेश हो गया। तो इन तीन देशों से जो सिक्स कम्युनिटीज हैं, हिंदू, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन, पारसी, ये यहाँ पर अगर भारत में आना चाहते हैं, भारत में आना चाहते हैं इकतीस दिसंबर 2014 से पहले, मतलब ये आए हुए हैं, अगर उनको नागरिकता चाहिए तो वो अब ले सकते हैं। उनके लिए रूल्स जो है वहाँ पर बता दिए और बड़े ही सिंपल रूल्स हैं, बड़े ही सिंपल डॉक्यूमेंट बताए गए हैं। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप इस तरीके से अपनी नागरिकता जो है वो ले सकते हैं। ये सारी चीज़ें बताई हैं। फिलहाल वो इन चीज़ों को इस वीडियो में मैं नहीं डिस्कस करूँगा, वो अलग से डिस्कस करेंगे। तो मैप से आपको समझ में आएगा कि ये देश कहाँ पर है। काफ़ी टाइम से आप देखते भी आ रहे होंगे। फिलहाल मेरी भी ड्यूटी बनती है आप लोगों को बता दें, एक बार आपके सामने मैप आना चाहिए ताकि चीज़ें अच्छे से याद रहें। खैर अब आते हैं यहाँ पर हमारे सामने। देखिए जो Amendment है यहाँ पर कहाँ गया, दूसरे पॉइंट पे आते हैं। जो संशोधन है वो तीन जो बहुसंख्यक जो मेजोरिटी वाले जो मुस्लिम देश हैं वहां के जो प्रताड़ित जो वर्ग हैं, प्रताड़ित वर्ग यहाँ पर कौन होगा, माइनॉरिटी के अंदर कौन हो सकते हैं, माइनॉरिटी के अंदर यहाँ पर सिक्स कम्युनिटीज का जो नाम लिए वही हैं, ठीक है। उनको उनको नागरिकता देने में जो टर्म्स एंड कंडीशन है उसके अंदर ढील की गई है। असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा में जो आदिवासी क्षेत्र हो गए जहां पर इनर लाइन का जो एक सिस्टम आता है उनको वहां पर संरक्षित रखा गया, रिजर्व रखा गया, वहां पर CAA जैसे दायरे से उनको छूट दी गई है। अब इनर लाइन सर्व ये क्या होता है, इनर लाइन परमिट क्या होता है? देखिए इनर लाइन जो होते हैं एक तरीके से औपनिवेशिक काल से चीजें चलती आ रही हैं। वहां की अवधारणा है कि पूर्वोत्तर यानी ईस्टर्न जो आदिवासी बहुल पहाड़ी जो लोग हैं उनको मैदानी इलाकों से अलग करते हैं। अगर आपको यहाँ पर जाना भी है इन जगह पे तो आपको स्पेशल इनर लाइन परमिट लेने की आवश्यकता होती है। आपको घूमने के लिए जाना है, फॉर एग्जांपल इन जगह पे जाना है तो आपको इनर लाइन परमिट की जरूरत पड़ेगी ताकि आप यहाँ पर घूम सकें। देश भर में विशेषकर असम में विरोध प्रदर्शन के बीच 10 जनवरी 2020 को कानून को अधिसूचित किया गया था, लेकिन नियमों के अभाव के चलते इसको लागू नहीं किया गया। अब यहाँ पर एक चीज आती है हमारे सामने, अरे सर 2020 के बाद इसको 2024 में लाया गया, लगभग चार साल से ज़्यादा का टाइम हो गया, इसको एकदम से लेकर आए हैं, क्या पहले कभी इसके बारे में बात नहीं हुई, बीच में चार साल में कहीं पर भी इसको लागू नहीं किया गया? तो ये सरकार की बड़ी एक, आप इसको चाल समझ लीजिए कि सरकार ने इसको खेला कैसे है। देखिए 29 मई 2021 को केंद्र सरकार ने सेक्शन 16 Citizenship जो Act है हमारे सामने 1955 के तहत एक आदेश जारी किया था। डेट ध्यान रख लीजिए 29 मई 21 को एक आदेश जारी किया था। उस आदेश में कहा गया था कि एक जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिनके अंदर माइग्रेंट पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ के जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हैं उनको ये पावर दी जाती है कि जो हमने 2019 का जो संशोधन किया है उसके अंदर जो समूह है, अगर वो उन समूह में से कोई आपके पास आता है नागरिकता की एप्लीकेशन देने, आवेदन करने, तो आप उसको स्वीकार कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर न्यूज़ भी देख सकते हैं, द हिंदू की न्यूज़ है, आप यहाँ पर डेट भी दे सकते हैं। 13 more district collector empowered to grant citizenship to application from three countries. Three countries कौन सी होगी? पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश। इन बांग्लादेश से, इन तीन कंट्रीज से जो बहुसंख्यक मुस्लिम जो कंट्रीज हैं, यहाँ से जो माइनॉरिटी जो है, प्रताड़ित हुई माइनॉरिटी जो है वो आए हुए थे 31 दिसंबर 2014 से पहले, इसको ध्यान रखना है। इससे पहले आए हुए जो लोग हैं वो अगर अपनी नागरिकता चाहते हैं, भारत की नागरिकता चाहते हैं, तो यहाँ पर पावर दी गई डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को कि वो उनकी एप्लीकेशन ले सकते हैं। अब यहाँ पर देख लीजिए, the home ministry empowered 13 more district collector in 5 state, Gujarat, Chhattisgarh, Rajasthan, Haryana, Punjab. अब यहाँ पर ऑलरेडी सरकार ने काम करना स्टार्ट कर दिया था 2021 से, अभी तो रूल लेकर आई है, आपको सबको बता दिए हैं, लेकिन ये पहले से ही बैक स्टैंड मतलब कि बैक डेट से ही ये काम करती आ रही है। सोमवार को यानी कि 11 मार्च 2024 को ई गैजेट में अधिसूचित 39 पेज का एक नियम दिया गया, एक पत्र दिया गया, एक पेज, एक कॉपी समझ लीजिए, वो बताई गई कि आपके कैसे कैसे प्रोसीजर के द्वारा, कौन से डॉक्यूमेंटेशन के द्वारा, कौन सी कागजी कार्रवाई की आवश्यकता पड़ेगी कि यहाँ पर CAA के तहत जो है वो नागरिकता ली जा सकती है। खैर, इस चीज को, इस चीज को हम अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे। आगे अब आते हैं हम कानूनी चुनौती, जो मेन इस वीडियो बनाने का आधार है, उसको हम देख लेते हैं। देखिए, संशोधन की ये जो Amendment किया गया, इसको Indian Union Muslim League IUML के द्वारा 2020 में ही Supreme Court के समक्ष चुनौती दी गई थी। भाई ये जो इन्होंने ये कहते हुए कहा कि ये भेदभाव हो रहा है, भारत में पहली बार ऐसा हो रहा है कि धर्म के आधार पर कोई कानून बनाया जा रहा है और वहां पर मुस्लिम्स को अलग कर दिया गया, ये बात बोली गई। तब से कितनी ज़्यादा याचिकाएं दायर की गई, कितनी याचिकाएं इसके लिए दायर की गई, 200 से भी ज़्यादा याचिकाएं जो है इसमें दायर की गई और सबने एक तरीके से टैग कर दिया IUML को, भाई इन्हीं के साथ इन्होंने मिल गए कि हम इन्हीं के साथ हैं, ये जो याचिका लेकर आए हैं हम भी याचिका लेकर आए हैं और हम इन्हीं के साथ लग जाते हैं, यानी एक तरीके से टैग कर दिया इसमें। इसमें कौन कौन आते हैं, देखिए इनमें बहुत सारे बड़े बड़े राजनेता आ जाते हैं, जैसे असदुद्दीन ओवैसी, ये तो सबसे आगे रहेंगे ही रहेंगे। एक जयराम रमेश आते हैं, रमेश चेन्निथला आते हैं, महुआ मोइत्रा जिनका एमपी जो थी उनका मतलब सस्पेंड कर दिया गया। असम प्रदेश कांग्रेस कमेटी आती है, असम गण परिषद ये आ जाती है, नेशनल पीपल्स पार्टी असम आ जाती है, मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन असम ये आ जाते हैं। ये काफ़ी सारे संगठन इसके अंदर आते हैं जिन्होंने याचिकाएं यहाँ पर शामिल की हैं। साथ ही साथ द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम DMK भी यहाँ पर शामिल है।
अक्टूबर 2022 में भारत के तत्कालीन मुख्य न्यायाधीश यू यू ललित और न्यायमूर्ति रविंद्र भट्ट और न्यायमूर्ति हिमा कोहली की एक पीठ ने आदेश दिया था कि भाई कहाँ आ गया था, देखिए 2020 में याचिका दी गई, बात कब हो रही है, अक्टूबर 2022 को। यहाँ पर तत्कालीन उस वक्त के चीफ जस्टिस कौन थे, यू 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 ललित थे। उन्होंने और उनके साथ जो थे रविंद्र भट्ट और उनके साथ कौन थे, हिमा हिमा कोहली। ये तीन कोहली जो थे तीन थे। इनकी जो संविधान पीठ ने जो था क्या फैसला दिया कि जो सीजीआई हैं यू ललित जी, ये रिटायर होने के बाद जो है हम इनका जो है इनके ऊपर हियरिंग सुनवाई कर देंगे, हियरिंग की जो सुनवाई है जो हम स्टार्ट कर देंगे। तो यहाँ पर हियरिंग और सुनवाई शायद मैं <laughs> सेम बोल गया हूँ। तो दिसंबर 2022 में इनकी रिटायरमेंट के बाद देखिए कोई भी आ, क्या हुआ, इसके ऊपर कोई भी सुनवाई नहीं हुई। हालांकि ये बात जो है एक तरीके से Supreme Court की अगर वेबसाइट पर आप जाकर देखेंगे तो ये जो मामला है फिलहाल जस्टिस पंकज मित्तल की अध्यक्षता वाली बेंच के सामने सूचीबद्ध है, लिस्ट किया गया है कि हाँ कौन सुनेगा, उनके लिए बेंच ऑलरेडी डिसाइड किया जा चुका है कि ये बेंच जो है वो ये मामला सुनने के आ, सुनेगा। अब यहाँ पर देखिए जब यू यू ललित यू यू ललित जो chief justice of India retire हुए थे उसके बाद इसके ऊपर कोई भी सुनवाई नहीं हुई है, उस मामले में अब तक कोई भी सुनवाई नहीं हुई है। अब एकदम से सुनवाई नहीं हुई, ये अब यहाँ पर 2024 आ गया, 2024 में आते ही इसको क्या किया गया, CAA के रूल जो है वो बता दिए गए, यहाँ पर इंप्लीमेंट कर दिया गया CAA को। तो यहाँ पर IUML कह रही है कि सरकार एकदम से ही ये चीज़ क्यों लेकर आई है, क्या लोकसभा के चुनाव है, कहीं ना कहीं वो एक तरीके से इस इशू को हिंदू मुस्लिम का रूप देने की कोशिश कर रहे हैं। ये बात बोली गई IUML के द्वारा, यानी कि इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग के द्वारा ये बात बोली गई। खैर, समानता का अधिकार, अब इन्होंने किस आधार पे चुनौती दी है उसको समझ लेते हैं। इन्होंने बोला है कि संविधान का आर्टिकल 14 का उल्लंघन करता है ये, जो कहता है कि भारत के अंदर मतलब कोई भी मतलब equality before law, equality before law और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, भाई टेरिटरी ऑफ India के अंदर मत कोई भी किसी को डिनाई नहीं कर सकता, मतलब सब इसके सामने क्या है, समान है। कोई ऐसा नहीं हो सकता कि आपने उसको स्पेशल प्रोटेक्शन दे दिया वो इसके सामने समान नहीं हो, आपने उसको थोड़ा सा ज़्यादा प्रिविलेज दे दिया, वो ऐसा नहीं चलेगा। The state shall not, the state shall not deny to any person equality before law और the equal protection of the law within the territory of India. हो गया। याचिकाकर्ता का तर्क है कि धर्म को एक योग्यता या फिल्टर के रूप में उपयोग करना कहीं ना कहीं समानता के मौलिक अधिकार का उल्लंघन करता है। कैसे भाई? अरे आपने क्या किया Citizenship Amendment के अंदर आपने मुस्लिम्स को हटा दिया, यानी आपने धर्म को आधार बनाया, धर्म के आधार के ऊपर आपने क्या किया जो है Citizenship Amendment लेकर आए हुए हो आप, तो हमें यानी मुस्लिम्स को आपने अलग किया, तो आपने भेदभाव किया, तो ये 14 आर्टिकल का उल्लंघन हुआ। ये बात बोली गई याचिकाकर्ता के द्वारा। और याचिकाकर्ताओं ने और क्या तर्क दिया, उन्होंने कहा कि देखिए CAA के साथ साथ असम में अवैध प्रवासी की पहचान करने के लिए आपने एनआरसी का परिणाम स्वरूप क्या किया गया, मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है। एनआरसी में क्या होगा, अरे भैया एनआरसी के अंदर मुसलमानों को बाहर निकालेंगे, उसके अंदर हिंदू भी हैं, लेकिन हिंदू क्या करेंगे CAA के तहत जो क्या करेंगे अपनी नागरिकता ले लेंगे। तो आपने अल्टीमेटली किया क्या, यहाँ पर मुस्लिम्स को टारगेट किया ना, ये बात बोली गई याचिकाकर्ता के द्वारा। अदालत को यह देखना होगा कि केवल ये तीन मुस्लिम जो बहुसंख्यक पड़ोसी देश हैं वहां पर आपने जो सो कॉल्ड परसिक्यूटेड माइनॉरिटी के बारे में बोला है और आपने इनको आर्टिकल 14 के तहत एक विशेष उपचार या अपने प्रिविलेज दिया है, वो कहीं ना कहीं उचित है या अनुचित है, एक तो ये Supreme Court को देखना होगा। और क्या राज्य उन्हें बाहर करके मुसलमानों के खिलाफ भेदभाव कर रहा है, मतलब कि राज्य यानी सरकार, यहाँ पर देश की बात हो रही है, क्या भारत के अंदर उन्हें बाहर करके यानी मुसलमानों को बाहर करके क्या कोई भेदभाव हो रहा है, ये Supreme Court को देखना होगा। अब देखिए बात आती है 14 आर्टिकल की, तो Supreme Court का मानना यह है कि जब आप आर्टिकल 14 के तहत आप कानून को चुनौती दे रहे हो, यानी इस Citizenship Amendment Act को आप चुनौती दे रहे हो, तो इस समानता का परीक्षण पास करने के लिए दो कानूनी बाधाओं को दूर करना होगा। पहला तो ये कि आपको ये देखना होगा कि जो व्यक्तियों के समूह के बीच कोई भेदभाव समझ समझदार अंतर पर आधारित होना चाहिए। अब ये समझदार अंतर क्या होगा, ये तो Supreme Court ही तय करेगी आने वाले टाइम में। साथ ही साथ दूसरा क्या है, यह अंतर का अधिनियम द्वारा पारित प्राप्त किए जाने वाले उद्देश्य के साथ एक तर्कसंगत संबंध होना चाहिए। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर सरकार जवाब देगी कि भैया हमने इस आधार पर ये चीज़ लेकर आए हैं। अब ये आधार सरकार कहीं ना कहीं ये कहती है कि देखिए हम मुस्लिम्स बहुसंख्यक देश से माइनॉरिटी को, जो प्रोसिक्यूटेड माइनॉरिटीज हैं, उनको हम नागरिकता दे रहे हैं। खैर आने वाले टाइम में ये तो कोर्ट की हियरिंग्स ही बताएंगी कि जो सरकार के द्वारा जो तर्क दिए गए हैं वो कितने सही हैं और कितने गलत हैं। ये ये सब चीज़ें देखिए, समझदार अंतर हो गया या फिर इस अंतर को या जो ये जो डिफ्रेंशिएट किया गया इसको कितना तर्कसंगत समझा जाएगा, ये आने वाला टाइम ही बताएगा जब हियरिंग स्टार्ट होंगी, जब सरकार अपना पक्ष रखेगी, जब यहाँ पर जो याचिका करते हैं वहां पर वो अपना पक्ष रखेंगे, फिर Supreme Court अपना फैसला देगी, ये तो आने वाला टाइम ही बताएगा। खैर अब सरकार ने कहा कि देखिए मुसलमानों को आ, मुसलमानों को उत्पीड़ित अल्पसंख्यकों के समूह से बाहर रखा गया क्योंकि पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश इस्लामिक देश हैं जहां मुसलमान बहुसंख्यक है। हालांकि यह परीक्षण किया जाएगा कि क्या इन तीनों देशों को अनिवार्य रूप से मुसलमानों से बाहर रखना, मतलब यहाँ पर बोला गया कि आपने चलो मान लिया बहुसंख्यक हैं, ये मुस्लिम बहुसंख्यक देश है, आपने यहाँ पर इनको अलग रख दिया, लेकिन एक चीज यहाँ पर देखी जाएगी क्या, क्योंकि श्रीलंका के अंदर आपने तमिल हिंदू, म्यांमार में रोहिंग्या या अहमदिया या हाजरा जैसे अल्पसंख्यक मुस्लिम संप्रदाय भी इन देशों में सताए गए और अल्पसंख्यक माने गए। म्यांमार में क्यों ना भाई, बौद्धिस्ट हैं, बुद्धिस्ट के अंदर वहां पर क्या आते हैं, रोहिंग्या जो मुसलमान हैं वो एक तरीके से माइनॉरिटी के अंदर आते हैं और उनको वहां पर मारा ही तो गया है, वो भगाए गए हैं, तो भगाए गए हैं तो आपने उनको क्यों नहीं शामिल किया, तो ये बात बोली गई। एक ये भी एक तरीके से वहां पर आर्ग्यू करने के लिए सामने आ सकता है Supreme Court में। यदि कोई वर्गीकरण मनमाना पाया गया, Supreme Court उसे रद्द कर सकता है, इसको ध्यान रखना है। और अभी हाल ही में आपने देखा होगा Supreme Court ने जो इलेक्ट्रोल बॉन्ड है उनको रद्द कर दिया। क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा आपने इसको सही ढंग से लागू ही नहीं कर सका, ये तर्कहीन है, आपने अपनी मर्जी से बिना कुछ सोचे समझे इनको लागू कर दिया। यहाँ पर बड़ा मुद्दा यह है कि क्या नागरिकता की पात्रता के लिए धर्म को आधार बनाना धर्मनिरपेक्षता का उल्लंघन है, जो संविधान की मूल विशेषता है। ये एक सबसे बड़ा मुद्दा हमारे सामने निकल कर आता है, इसको Supreme Court टैकल करेगा आने वाले टाइम में, ये सारी चीजें हम देखेंगे। अब आते हैं हमारे सामने CAA और असम को लेकर। देखिए, समानता के तर्क के अलावा एक और चीज भी आती है जो CAA को चुनौती देती है, वो ये कि नागरिकता अधिनियम 1955 की एक सेक्शन आता है सिक्स ए, जो अभी डिपेंड करता है। देखिए, Supreme Court इसके ऊपर भी फैसला देगी क्योंकि ये Supreme Court के सामने चैलेंज किया गया है। Six A, section six A 1955 का जो Citizenship Amendment Citizenship Act है उसका सेक्शन सिक्स ए जो है वो Supreme Court के सामने चुनौती बना हुआ है। मतलब उसके सामने अभी Supreme Court ने अपना फैसला रिजर्व रखा हुआ है। दिसंबर 2023 में भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वी चंद्रचूड़ के नेतृत्व वाली पांच जो न्यायाधीशों की संविधान जो बेंच थी उस उन्होंने क्या किया, धारा यानी सेक्शन सिक्स ए की वैधता पर अपना फैसला भी सुरक्षित रख लिया है, जिसे केंद्र और असम नेताओं के बीच, ये सिक्स ए क्या है, देखिए सिक्स ए क्या था, केंद्र और असम के नेताओं के बीच एक असम समझौते पर हस्ताक्षर के बाद नागरिकता अधिनियम में पेश किया गया था। अगस्त उन्नीस आंदोलन में हुआ था। देखिए, एक आंदोलन स्टार्ट हुआ था 1979 के अंदर, छह साल तक ये चला। छह साल बाद एक असम एकॉर्ड होता है, तत्कालीन राजीव गांधी जी के द्वारा वहां के जो असम के जो नेता थे उनके साथ एक असम एकॉर्ड किया जाता है। उस असम एकॉर्ड के अंदर एक सिक्स ए जो है वो धारा ऐड की जाती है। इसके अंदर क्या हुआ था, समझौता यह निर्धारित करता है कि असम राज्य में कौन विदेशी है, ये ये बताते हैं कि ये असम के अंदर कौन विदेशी है। समझौता की जो ये समझौता हुआ था उसका क्लोज फाइव में कहा गया एक जनवरी 1966 विदेशी का पता लगाने और हटाने की आधार कट ऑफ तिथि के रूप में काम करेगी। मतलब इसमें बोला गया कि देखिए एक जनवरी 1966 ये जो है वो कट ऑफ मानी जाएगी, अगर इससे पहले पहले जो लोग हैं वो असम में रहते होंगे वही असम के नागरिक माने जाएंगे और उनको जो बाकी बच गए उनको असम से बाहर कर दिया जाएगा। ये बात बोली गई थी इस सेक्शन के अंदर। लेकिन सरकार ने भी एक बात बोल दी, देखिए हम मान लेते हैं चलिए एक जनवरी उन्नीस सौ छियासठ, लेकिन उससे पहले एक बात और बोल दी, 24 मार्च 1971 भी इन्होंने बोल दिया कि भाई अगर इससे पहले पहले कोई अगर कोई लोग आ गए हैं तो भाई उनके लिए भी हम कोई चीज़ जो है वो लेकर आएंगे। सरकार ने बोल दी उनको भी हम रेगुलराइज करेंगे, नियमितीकरण का प्रावधान वहां पर रखे गए हैं जो लोग 24 मार्च 1971 तक आए हैं। अब जो आपको ध्यान से समझना है, देखिए इस सेक्शन में बोला गया, सेक्शन सिक्स ए में बोला गया एक जनवरी उन्नीस से पहले अगर असम में कोई रहने आया है तो वो असम का नागरिक माना जाएगा, लेकिन उसके बाद कोई आया है लेकिन 24 मार्च 1971 से पहले आया है तो उसको भी सरकार कहीं ना कहीं रेगुलराइज करेगी, उसको भी कहीं ना कहीं वो Citizenship देगी ही देगी। अब ये मार्च, ये ये डेट क्यों निकल कर आई? ये डेट इसलिए निकल कर आई 1971 में आपको पता है ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान जो हुआ करते थे, मतलब 1971 के बाद क्या बना, बांग्लादेश बना ना, ईस्ट पाकिस्तान। लेकिन उससे पहले क्या था, ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान से, तो वहां पर सिविल वॉर चला हुआ था, काफी संख्या के अंदर लोगों को मारा जा रहा था। तो बहुत सारे जो लोग हैं वो बांग्लादेश से निकलकर वेस्ट बंगाल में, असम में, उड़ीसा के अंदर, या मतलब यहाँ पर जो लोग हैं वहां पर वो जाके वो बसे थे। लेकिन अब यहाँ पर इसके बाद तो काफी मिलियंस संख्या के अंदर यहाँ पर लोग आए थे, तब सरकार ने ये डेट यहाँ पर रखी है। 2019 में जो प्रकाशित अंतिम यानी कि एक एनआरसी है उसकी आधार डेट यही है 1 जनवरी 1966। अधिनियम की धारा सिक्स ए उन विदेशी प्रवासियों को भारतीय नागरिकता प्राप्त करने की अनुमति देती है जो 1 जनवरी 1966 के बाद लेकिन चौबीस पच्चीस मार्च 1971 से पहले असम में आए थे। यदि 24 मार्च 1931 की प्रभावी कट ऑफ तिथि को राज्य की प्रवेश के लिए कट ऑफ तिथि के रूप में Supreme Court के द्वारा अधिकार, एक मिनट ये थोड़ा सा गलत बन गया है, मतलब कि ये हिंदी के अंदर गलत टाइप हो गया है, इंग्लिश में देखिए, if the effective cut off date of March 24 1971 is upheld by Supreme Court, मतलब कि मान लीजिए अगर Supreme Court ने ये डेट मान ली 24 मार्च 1971 की कट ऑफ डेट मान ली, ठीक है, कट ऑफ डेट उन्होंने मान ली, तो आप बोलिए आप CAA के अंदर यहाँ पर क्या करेंगे, वो असम अकॉर्ड हुआ था, असम अकॉर्ड और CAA जो है इनकी एक अलग से टाइमलाइन बनकर आ जाएगी। CAA जो कहता है 31 दिसंबर 2024, अब Supreme Court मान रहा है एक और कट ऑफ डेट, तो ये अलग अलग कट ऑफ डेट निकल कर आ जाएंगी हमारे सामने। तो एक इसके ऊपर भी आधार बनाकर बोला जा रहा है कि कहीं ना कहीं एक डिफरेंट टाइमलाइन भी बन के आ रही है। खैर आने वाले टाइम में बताएंगे, आने वाले टाइम में ही पता चलेगा कि Supreme Court इसके ऊपर क्या फैसला लेती है। और ये जो अलग अलग टाइमलाइन है, देखिए डेफिनेटली इन सब चीज़ों को टैकल किया जाएगा, ऐसा तो नहीं है कि नहीं किया जाएगा, ये डेट मिटा देंगे, कोई ना कोई पैंतरा वहाँ पे निकाला जाएगा, कोई ना कोई कानूनी पेंच वहाँ पे निकाला जाएगा। और जो यहाँ पर याचिका करता है वो भी कहीं ना कहीं कोई पैंतरा या भी कोई लीगल जो है वो चैलेंज है वहाँ पर लेकर आएंगे। काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें भी होने वाली, हमें भी बहुत कुछ जानने को मिलेगा। उम्मीद करता हूँ कि आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि CAA का विरोध क्यों, विरोध तो देखिए डेफिनेटली इसीलिए हो रहा है क्योंकि मुसलमानों को उसमें से हटा दिया गया। CAA जो है वो किसी से नागरिकता छीन नहीं रहा, ये बल्कि नागरिकता देने वाला कानून है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसको समझ लीजिए आप। और यहाँ पर जो सरकार का तर्क है कि हमने मुसलमानों को क्यों हटाया, क्योंकि हमने बहुसंख्यक मुस्लिम देशों से आने वाले लोगों को ही नागरिकता देने का प्रावधान रखा है। वहाँ पर ऑलरेडी मुस्लिम ही आबादी जो है वो बहुसंख्यक है, तो वहाँ के जो वो तो प्रताड़ित कैसे होंगे? प्रताड़ित तो भैया जो माइनॉरिटी है उसके अंदर होंगे, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर आपने देखा होगा जब देश आज़ाद हुआ तो डबल डिजिट के अंदर हिंदू हुआ करते थे, डबल डिजिट के अंदर हिंदू हुआ करते थे।
लेकिन अब सिंगल डिजिट के अंदर हिंदू आके रह गए। तो प्रताड़ित ही तो हुए, वो काफ़ी टाइम से जो है वो भारत के अंदर आके रहने लग गए क्योंकि वहाँ पर माइग्रेशन स्टार्ट हो गया था। ये हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे कि ये पहली बार ही CAA के अंदर किसी को नागरिकता दी जा रही है, क्या पहले कभी ऐसा नहीं हुआ, कानून नहीं बनाया गया कि भाई ये तो 2019 में आया ना, अभी 2024 के अंदर रूल आए, 2019 से पहले क्या कभी सरकार ने किसी दूसरे देश से आए किसी प्रताड़ित माइनॉरिटी को क्या वहां पर Citizenship नहीं दी, उसको भी हम देखेंगे। खैर आगे बढ़ने से पहले मतलब कि बस आज के लिए इतना ही था। वीडियो में आपको जो मतलब कि अगर पसंद आए हैं, आपके कोई डाउट है, डेफिनेटली आप उन चीज़ों को लिख सकते हैं, कमेंट सेक्शन ओपन है। फिलहाल पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.